यार गाइज ये मेरा फ़ोन चेक करना, ये ज़रा गिर गया है। इसके अंदर ना यार वो एक मसला आ गया, वो रोहित शर्मा को कैप्टनसी से हटाकर जो मुंबई इंडियन मैचेस जीत रही है ना, जो hardikpandya की कैप्टनसी में मैचेस जीत रही है, उसकी हाईलाइट्स ही नहीं आ रही। मैंने यूट्यूब भी देख लिया, फेसबुक भी सर्च कर लिया, ट्विटर पे भी चला गया, मुझे नहीं मिली। अच्छा इसके अंदर एक और मुझे लग रहा है ऐसा मसला मुझे लग रहा था कि हो गया है कि ये फ़ोन गिरा था ना, इसकी स्क्रीन शायद ख़राब हो गई, इसमें डिजिट्स जो है ना वो आगे पीछे हो रहे हैं। आज पता नहीं सनराइजर्स के मैच के अंदर जो सनराइजर्स और मुंबई इंडियन का हुआ है उसके अंदर यार वो 178 के टारगेट को 278 दिखा दिया, मतलब डिजिट ही बढ़ा दिया, एक 1 को 2 कर दिया। फिर मैंने जो है ना सोशल मीडिया खोला, वहां जाके मुझे पता चला कि नहीं ये 178 नहीं, ये 278 है। पहले तुम मुझे बताओ इतने रन मारता कौन है? अबे 178 ओडीआई में नहीं बनते, ये तो फिर भी टी ट्वेंटी है, ये इतने रन बना कौन रहा है, बन कैसे रहे पहले मुझे ये बताओ। उसके बाद मेरा एक सवाल है कि ये आदमी चाहता क्या है? तुम्हारा hardikpandya जिसको तुम लोग कहते हो कि इंडिया का नेक्स्ट पोटेंशियल कैप्टन है, मुझे नहीं पता क्यों कहते हैं, क्योंकि हर टूर्नामेंट से पहले या टूर्नामेंट के बीच में भाईजान को इंजरी हो जाती है। ये पिछले वर्ल्ड कप में भी हो गई थी ना, टखना वखना शार्ट हो गया था भाई का, पूरा वर्ल्ड कप नहीं खेला तो बल्ली डाल दी थी रोहित शर्मा के, तुम लोग देखो मैं तो जा रहा हूँ। इसको क्या चाहिए इसको? पहले तो भाईजान ने बदमाशी से रोहित शर्मा को जो कैप्टनसी से हटवाया कि चल भाई रोहित तू तेरा हो गया, 5 आईपीएल जीता उसको तुमने कैप्टनसी से हटवा दिया। फिर मैंने कहा चलो धोनी भी तो हट गया, खैर होती है, ठीक है। उसके बाद भाईजान पिछले मैच में बदमाशी दिखा रहे हैं कि रोहित शर्मा को भेज दिया थर्ड मैन पे। वो रोहित शर्मा बैठा हुआ बता रहा है कि तू इसको ऐसे कर ले, इसको यहाँ से कर ले, गुड हो गया। और कह रहा है हाँ ठीक है बाबू भैया अब आप जरा पीछे हो जाओ। और रोहित शर्मा भी हैरान हो गया कि मैं, मैं पीछे जाऊँ, वो, वो खुद कह रहा है कि ये पागल हो गया, मुझे कहाँ भेज रहा है ये। खैर इसने रोहित शर्मा को कटाएगा, जानी तुम तो सर्कल से आगे पीछे हो, यहाँ पे मैं बदमाश हूँ, तुम्हारी नहीं चाहिए, ठीक है। उसके ऊपर से नया बॉल करने का कहाँ से कीड़ा काट गया भाईजान, तुम तो बैटिंग ऑलराउंडर थे, फिर नया बॉल करना है। आज बुमराह से पहले बॉलिंग करने आ गया यार ये आदमी, बुमराह से पहले बॉलिंग करने आ गया। बुमराह फिर जब वो तो शुक्र है मयंक अग्रवाल का और ट्रेविस हेड का इसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया तो बुमराह को फिर चौथा ओवर लगाया कि भाई मैं नहीं कर रहा दूसरा ओवर, बहुत पिटाई होगी। बुमराह को लगवाएगा कि भाईजान तू विकेट ले ले, मेरे से नहीं हो रहा। क्या चल रहा है तुम्हारे आईपीएल में, हो क्या रहा है मुंबई इंडियन को क्या हो गया भाईजान, कप वप जीतना के बाद ऐसे ही मतलब जो आ रहा है लपेट के लेके जा रहा है। वो पिछले मैच में जो गुजरात टाइटन से मैच हुआ था आपकी फॉर्मर टीम, उसमें तुम्हें शबनम गिल लपेट के ले गया यार, शबनम गिल लपेट मतलब वो तुमसे अच्छा कैप्टन है, शबनम गिल लपेट के लिए गया यार। उसमें भी भाईजान ने 4 पे 11 रन बनाए, मैं ये बता दूं। वो भी जीता हुआ मैच था, 6 रन से आ रहे हैं, ये जीता हुआ मैच था, टिक जाता ना अगर ये तो वो मैच जीते हुए थे। मतलब शबनम गिल, इसमें तो फिर यही बात हो गई कि जो गुजरात टाइटल जीती उसमें आपको कोई काम ही नहीं था, उसमें तो फिर शबनम गिल का काम था क्योंकि वो तो टाइटल जीता हुआ है। तो मतलब क्या, क्या करना क्या ऐसी, मतलब जानी तुम्हारे सितारे उस्ताद इस वक्त गर्दिश में है, बहुत खतरनाक, बहुत खतरनाक सितारे गर्दिश में, संभल जाओ, बड़ा बैड टाइम आने वाला है, बैड टाइम। हम यहाँ पे जो है ना, मैं फड्डे का जो मैं सही वेट कर रहा हूँ आईपीएल में, फड्डे का वेट कर रहा हूँ कि मुझे चाहिए था गौतम गंभीर वर्सेस विराट कोहली, ठीक है, के के आर वर्सेस आरसीबी चाहिए था, लेकिन मुझे लग रहा है वो फड्डा अब साइड हो जाएगा। अब जो फड्डा आएगा ना मेजर, वो आएगा रोहित वर्सेस हार्दिक, और ये इनको आपस में ही दिख जाएगा कि रोहित और हार्दिक का फड्डा हो गया। Virat and Gautam is overrated, now it's time for Rohit versus Hardik, बस खत्म बात। अच्छा जब 277 किया ना सनराइजर्स ने, ठीक है, सबने धोया पकड़ के, सब किसने नहीं धोया, सब नहीं धोया। मैंने कहा दादा मैच गया, लेकिन Rohit Sharma and Ishan Kishan had other things in mind, they had other plans in mind. बेहतरीन खेल रहे थे, तेरह के रन रेट से दोनों मिला मिला के दे रहे थे। ईशान किशन ने क्या स्लॉक का स्वीप का छक्का दिया था सेक्सी सा, फिर ईशान किशन आउट हो गया। अच्छा इसमें आप लोग ये कह रहे हैं कि हमाद भाई क्योंकि आपने पोस्ट डाली थी कि ये लोग चेस कर लेंगे तो वो आउट हो गए। देखो भाई कितनी भी बड़ी टीम क्यों ना हो, दो सौ सतहत्तर बहुत ज्यादा होते हैं, और जिस टीम का कैप्टन हार्दिक Pandya हो वो टीम दो सौ सतहत्तर चेस कर ले, ये हाईली अनलाइकली है, क्योंकि सामने पैट कमिंस खड़ा हुआ था। पैट कमिंस बेवकूफ नहीं है, पैट कमिंस ने कुछ सोच समझ के लगाया था। देखो उसने लगाया ना स्पिनर, फिर विकेट निकल गई ना, ठीक है। अब सीन ये है, रोहित शर्मा दो सौ सोलह के स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर रहा है, ईशान किशन दो सौ साठ के, दो सौ बासठ के स्ट्राइक रेट से कर रहा है। अबे इवन तिलक वर्मा वो पागल हो गया, रन मार मार के एक आदमी से रन ना हुए, वो थे हार्दिक Pandya, तुम्हारे इंडिया के फ्यूचर कैप्टन। उस आदमी ने बीस बॉलों पे इक्कीस या चौबीस रन किए, ऐसी किए। उसका बताओ उसका करना क्या है ना, भाईजान से बॉलिंग हो रही है ना भाईजान से बैटिंग हो रही है ना कैप्टनसी हो रही है, तो फिर उस्ताद करना क्या है मुझे ये बताओ। बदमाशी अलग लगा के रखी हुई है, अगर रोहित को थर्ड मैन पे भेज दूं, पावर प्ले में पहला ओवर मैं कर लूं, हालांकि पावर प्ले में विकेट नहीं ली जा रही, तो फिर सीन क्या है? मतलब दो सौ सतहत्तर रन पड़े कैसे? और अगर पड़ गए तो फिर भाईजान जब पूरी टीम आके मारना कूटने की शुरू कर रही है कि हाँ भाई जब इनके I guess रह गए थे, कोई ज्यादा फर्क नहीं था इनका। सनराइजर्स हैदराबाद का अगर हेड टू हेड देखें तो दस रन का फर्क चल रहा था इनका, कि दस रन का फर्क था। उसके अंदर भी फिर आके जो है वो अच्छा खासा चेज होते होते फिर बीच में हार्दिक Pandya है और फिर टेस्ट मैच शुरू हो गया। ना इस आदमी से छक्के लगे, ना इसके साथ जो बंदा उससे छक्के लग रहे हैं कि भाई वो तिलक वर्मा बेचारा फ्री फंड में आउट हो गया, पैट कमिंस को हिट करने के चक्कर में स्लोअर वन पे उसको बेचारा बाउंड्री पे कैच दे बैठा। हार्दिक Pandya के अलावा कोई और हो तो उसके साथ छक्के वक्के कर रहे होते ना तो ये मैच निकल गया था, मुंबई इंडियन निकल गई थी। इस आदमी का करना क्या मुझे ये बताओ। मतलब जो आ रहा है वो वन नाइंटी प्लस के स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, दो सौ प्लस के स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, भाईजान खेल रहे हैं बीस बॉलों पे चौबीस रन। सिर्फ तिलक वर्मा है जिसका वन एटी एट स्ट्राइक रेट था, जो कि साठ रन बना के बैठा हुआ था, उसका भी दो सौ प्लस था स्ट्राइक रेट। इसके चक्कर में हल्का हुआ क्योंकि ये टेस्ट मैच खेल रहा था, उस पर प्रेशर आ गया, वो भी नहीं मार पाया। मतलब सनराइजर्स हैदराबाद ने जो है अपने बता रहे थे कि आखिरी सत्रह बॉलें जब कोई तीन चार ओवर रह गए थे ना, तो उसमें था कि आखिरी सत्रह बॉलों में सिर्फ एक छक्का पड़ा है। मतलब जो आखिरी के उनका बारह से लेके सत्रह या अठारहवें ओवर तक उन्होंने तीस बॉलों में तीस रन दिए थे और क्रीज पे हार्दिक Pandya खड़ा। मुझे बताओ इस आदमी का, भाई देख मेरी बात सुन, ठीक है तूने बदमाशी से कैप्टनसी ले ली, सब कुछ ले लिया, अंबानी भी कहां तक बचाएगा? देखो मैच फिक्स करने की भी एक हद होती है, मैच भी एक हद तक फिक्स किया जाता है। दो सौ सतहत्तर के टारगेट में मैच बंदा कितना ही वो, वो भी कितनी ही मदद कर देंगे तुम्हारी, तुम्हारा एक आधा कैच ड्रॉप करवा देंगे, तुम्हारी एक आधी विकेट दिलवा देंगे तुमको, तो जीतना तुम्हें उस्ताद, ये कर क्या रहे हो तुम? अब देखो हमारा तो क्या है, हमें तो मौज मस्ती करनी है, हम तो फड्डे वड्डे एंजॉय करके हम तो हो जाएंगे, गालियां तुम्हें पड़ेंगी जैसे पड़ रही हैं अभी स्टेडियम के अंदर। अभी मैं उस दिन देख रहा था कोई कुत्ता वुत्ता आया तो सब उसको हार्दिक हार्दिक बोले, यार देखो ऐसा नहीं करो, ऐसा नहीं करो, देखो प्लेयर तुम्हारा ही है, लेकिन जो उसने हरकतें की हैं वो देख के मेरा भी थोड़ा दिमाग शार्ट हुआ था, लेकिन इसको संभलने का मौका दे दो। मुझे लग रहा है कि ये भी कुछ हल्का हल्का होते होते ना एकदम से कैप्टनसी बोलेगा कि चलो यार अब मैं सही कर लेता हूँ। ये रोहित शर्मा का मुझे लग रहा है ये रोहित शर्मा का बड़ा किरदार होगा इसके अंदर।
कि रोहित शर्मा सबको बिठा के बोलेगा कि देखिए कैप्टन है, ये जो बोलेगा ना इसकी तमीज से सुनते रहना। नहीं तो मुझे लग रहा है हार्दिक Pandya ना ये, ये मुंबई इंडियन को मरवाने वाला है इस सीजन। इस सीजन काम उतर जाएगा, या तो ये बहुत बना देगा काम इनका, या तो इनका काम उतर जाएगा।